आज हम बनाने वाले हैं Black Forestcake, वो भी घर पर बिल्कुल आसान तरीके से चार ब्रेड से। ना ही यहाँ पे हमें क्रीम की ज़रूरत पड़ेगी, ना ही इसे हमें बेक करने की ज़रूरत पड़ेगी। सिर्फ पाँच मिनट में बनके ये केक रेडी हो जाएगा। ये केक आप न्यू ईयर पर या क्रिसमस पर ज़रूर बना सकते हो। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ब्रेड। यहाँ पे सिर्फ हमें चार ब्रेड की ज़रूरत है। मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल रखा है chocolate cake के ऊपर, वो भी मैंने ब्रेड से ही बनाया था, तो उसे भी ज़रूर आप चेकआउट कीजिए। बहुत ही ज़्यादा आसान और अच्छी रेसिपी है। तो ये देखिए किनारों को आपको ऐसे ही कट कर लेना है, जो साइड होते हैं ब्रेड के। इससे क्या होता है, केक का टेस्ट बिल्कुल अच्छा नहीं आएगा, सिर्फ हमें इसके अंदर का पार्ट चाहिए। तो यहाँ पे देखिए ऐसे ही मैं कट कर लूँगी केक के किनारे को। अगर वीडियो थोड़ी भी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसमें आपका कोई भी पैसा नहीं लगता, पर मुझे एक मोटिवेशन मिलती है अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो देखिए ऐसे ही आपको कट कर लेना है ब्रेड को चारों तरफ से। तो यहाँ पे देखिए मैंने ब्रेड कट करके रख लिया है एक तरफ। तो चलिए यहाँ पे मैं बना लेती हूँ शुगर का सिरप। यहाँ पे थोड़ा सा मैं शक्कर ऐड करूँगी चार चम्मच के करीब। तो देखिए यहाँ पे मैंने शक्कर ऐड कर लिया है चार चम्मच, और उसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूंगी ताकि अच्छी तरीके से घुल जाए। इसे हम लगाएंगे बाद में ब्रेड पर। तो चलिए इसे अच्छी तरीके से घुलने के लिए मैं रख दूंगी एक साइड में। और यहाँ पे मैंने ले ली है chocolate, ये आसानी से मिल जाती है मार्केट में, पूरा ये वाला पैकेट मिलता है हमें हंड्रेड रुपीज़ या नाइन्टी रुपीज़ में। तो यहाँ पे हमें पूरी chocolate नहीं लगेगी, सिर्फ इसमें से एक पार्ट ही हमें लगेगा। अगर आपके पास ना मिले तो यहाँ पे आप डार्क chocolate भी ले सकते हो या डेयरी मिल्क भी आप ले सकते हो। सिर्फ दो डेयरी मिल्क में ये वाली रेसिपी आपकी बन जाएगी। तो देखिए मैंने इतना सारा बचा लिया है, सिर्फ एक पार्ट ही इसका यूज़ किया है। तो चलिए अभी हम इसे मेल्ट कर लेते हैं डबल बॉयलर की मदद से। एक भगोने में मैंने यहाँ पे पानी गर्म करने रख दिया है और ऊपर से मैं chocolate ऐड कर दूंगी। यहाँ पे आप कोई भी बाउल यूज़ कर सकते हो, ग्लास का या कोई भी स्टील का भी आप ले सकते हो। यहाँ पे आपको सिर्फ एक से दो चम्मच मिल्क ऐड करना है। तो देखिए ऐसे आपको ऐड करके इसे अच्छी तरीके से पिघलने के लिए हम रख देंगे एक साइड में। आसानी से हो जाता है ये वाला प्रोसेस, सिर्फ पाँच मिनट आपको लगते हैं। तो ये देखिए हमारी chocolate यहाँ पे पिघल चुकी है। मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम भी ऑफ कर दी थी क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका था। तो ये देखिए फ्रेंड ऐसे ही अपने आप ही पिघल जाएगी जब तक हम दूसरा प्रोसेस स्टार्ट करते हैं।
और chocolate पिघलने के बाद भी आपको गर्म पानी पे ही रखना है, नहीं तो ये जल्दी सॉलिड हो जाती है। तो चलिए इसके ऊपर ही मैं रख देती हूँ, chocolate भी पूरी पिघल चुकी है। ये देखिए मैंने एक chocolate का बेस ले लिया है, अगर आपके पास ना हो तो कोई भी आप प्लेट का यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा बेस के ऊपर मैं chocolate अप्लाई कर लूँगी, इससे क्या होगा, बिल्कुल भी हमारा केक एक जगह से नहीं हिलेगा। तो ऊपर से एक ब्रेड में रख दूँगी। तो देखिए फ्रेंड, ऐसे ही ब्रेड रख के जो हमने पानी यहाँ पे बनाया था, घोल बना के रखा था शुगर सिरप का, उसे ऊपर से आपको ऐसे ही डाल देना है। इससे हमारा केक बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा, जैसे ही ब्लैक फॉरेस्ट हम खाते हैं सेम वैसे ही बनेगा। तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ज़्यादा डिलीशियस रेसिपी है। ये रेसिपी आप क्रिसमस पर या न्यू ईयर पर भी बना सकते हो। अगर जल्दी आपको कोई भी केक बनाना है तो इससे ज़्यादा आसान केक आपको नहीं मिलेगा। ना ही इसे हमें बेक किया है और ना ही हमने इसे कोई भी व्हिपिंग क्रीम का यूज़ किया है। सबसे पहले यहाँ पे मैंने शुगर सिरप लगा दिया है, फिर उसके ऊपर से आपको ऐसे ही chocolate लगा देना है। और फिर मैं ऊपर से एक रखूँगी ब्रेड। ऐसे करके आपको चार स्टेप करना है। तो ये देखिए ऊपर से भी आपको शुगर सिरप ऐड करना है। आपको चारों बार ऐसे ही करना है, यही वाला प्रोसेस आपको रिपीट करते जाना है। तो देखिए अच्छी तरीके से आपको अप्लाई करना है शुगर सिरप। इससे हमारा केक बिल्कुल भी फीका नहीं लगेगा, जैसे हम ब्लैक फॉरेस्ट खाते हैं वैसे ही हमारा टेस्ट आएगा, पेस्ट्री जैसी होती है वैसे ही ये वाला केक हमारा बनेगा। तो ये रेसिपी मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर बनाइए आप। तो देखिए ऊपर से थोड़ा सा chocolate मैं अप्लाई कर लूँगी। ये वाला स्टेप आपको चारों बार करना ही करना है। तो ये देखिए सेकंड ये है लेयर। अब मैं ऐसे ही लगा लूँगी दो लेयर भी। तो देख सकते हो फ्रेंड यहाँ पे मैंने चारों रख दिया है, ऊपर से थोड़ा सा शुगर सिरप मैं ऐड करूँगी और फिर से मैं पूरा डेकोरेट कर लूँगी यहाँ पे वाइट वाली chocolate से। अगर आपके पास वाइट वाली chocolate ना मिले तो यहाँ पे आप डार्क chocolate भी ले सकते हो। कोई भी डार्क वाली chocolate जैसे डेयरी मिल्क वगैरह होती है उसे भी आप यूज़ कर सकते हो। chocolate को अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे चाकू का भी यूज़ कर सकते हो, चम्मच का भी यूज़ आप कर सकते हो। पर ये देखिए ये वाला प्रोसेस थोड़ा सा धीरे करना होगा आपको, तभी ही ये chocolate इवन लग पाएगी। ऊपर से पहले अप्लाई कर देना है, फिर चारों तरफ से आपको लगा देना है धीरे धीरे करके। तो देखिए कितना अच्छा यहाँ पे लग रही है chocolate. तो ऐसे ही आपको पूरी तरह से लगा देना है। मैंने वीडियो बिल्कुल भी कट नहीं किया है ताकि आपको पूरा वीडियो अच्छी तरीके से समझ आए, आप भी ये वाली रेसिपी घर में ट्राई कर सको। अगर आपने कभी भी केक नहीं बनाया है तो भी आप ये वाला केक बना सकते हो घर पर। तो देखिए ऐसे ही आपको ऊपर से धीरे धीरे करके अप्लाई कर लेना है और चारों तरफ भी आपको ऐसे ही अप्लाई कर लेना है।
तो मेरे चैनल पे आप और भी रेसिपीज़ देख सकते हो। मैंने ऑलरेडी बहुत सारे केक बना के रखे हुए चैनल पर, Christmas related cake, plum cake, तो उसे भी आप ज़रूर ट्राई कीजिए इस क्रिसमस पर, इस न्यू ईयर पर। ऊपर से थोड़ी सी डार्क chocolate थी मेरे पास, वो बची हुई थी, तो उसे मैंने ऐसे ही क्रश कर लिया है, ग्रेट करके ऊपर से आपको डाल देना है। इससे बहुत ही अच्छा लगेगा हमारा केक और इससे हमारा केक बिल्कुल भी Black Forestcake जैसा लगने लगेगा। और चारों तरफ से ऐसे आपको हाथ से लगा देना है। तो देख सकते हो मैंने ऐसे ही लगाया था हाथ से, बिल्कुल ज़ोर से ना करें ये वाला स्टेप, धीरे धीरे करके आपको थपकी दे के वहाँ पे लगा देना है chocolate. जो एक्स्ट्रा chocolate है उसे आपको फिर से प्लेट में रख देना है। तो चलिए चारों तरफ हम ऐसे ही chocolate को अप्लाई कर लेते हैं। तो देख सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में इतना अच्छा केक आप घर पे ही बना सकते हो। तो इसे ज़रूर बनाइए न्यू ईयर पर। तो यहाँ देखिए मैं इस साइड से भी मैं कर लूँगी। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए, बच्चों को भी आप इसमें शामिल कर सकते हो, बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आती है ऐसे वाले काम। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने चारों तरफ से लगा दिया है और ऊपर से थोड़ी सी ऐसे खुरच के मैंने chocolate रख दी है जैसे ब्लैक फॉरेस्ट में होती है। आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हो, पर मेरे पास चेरीज थी तो मैं ऊपर से चेरीज से गार्निश कर दूंगी। वाइट के ऊपर चेरीज बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो देखिए मेरे पास चार से पाँच चेरीज थी तो ऊपर से मैं गार्निश कर दूंगी। आपके पास ना हो तो बिल्कुल ना करें, इसे टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं आएगा, केक दिखने में थोड़ा सा सुंदर लगेगा। अगले वीडियो में आपको मेरी तरफ से merry Christmas and happy new year. क्या आप यकीन मानोगे इतना सुंदर केक यहाँ पे मैंने सिर्फ चार ब्रेड से बनाया है? नहीं ना, तो यकीन मानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी ही पड़ेगी। अगर वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं चार ब्रेड। ब्रेड तो हर किसी के घर में अवेलेबल होते ही होते हैं। यहाँ पे आपको सिर्फ चार ब्रेड की ज़रूरत है, इससे ज़्यादा आपको नहीं यूज़ करना है। और ब्रेड को यहाँ पे आपको किनारों को कट कर देना है ताकि वो केक में अच्छे नहीं लगते हैं, तो ऐसे ही आपको कट कर देना है। न्यू ईयर में अगर आपको लास्ट टाइम में केक ना मिले, आपको समझ ना आए क्या बनाना है, तो ये वाला केक झटपट आप बना सकते हो सिर्फ चार ब्रेड से। तो देखिए ऐसे ही आपको कट कर लेने हैं सारे ही किनारे। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने ऐसे ही कट कर लिया है। तो चलिए करते हैं आगे का प्रोसेस। अगर आपको बड़ा केक बनाना है तो ऐसे ही आपको चार चार पीसे कट करके आपको एक बड़ा केक आप उससे बना सकते हो। यहाँ पे मैं सिर्फ चार पीस से ही आपको बना के बताने वाली हूँ। तो ब्रेड को मैं एक साइड रख देती हूँ। यहाँ पे एक छोटी सी कटोरी में ले लूँगी और उसमें मैं ऐड करूँगी शुगर। देखिए यहाँ पे मैंने शुगर ऐड की है, तीन से चार चम्मच में शुगर ऐड करूँगी और उसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी।
इसे आपको अच्छी तरीके से घुलने तक आपको मिक्स करना है ताकि इससे हमारा शुगर सिरप रेडी हो सके। तो इसे मैं एक साइड रख दूँगी। और यहाँ पे मैंने ले लिया है chocolate. आप कोई भी chocolate ले सकते हो। मैं यहाँ पे दो से तीन रेसिपी बना रही हूँ, इसलिए मैंने ज़्यादा chocolate लिया है। ये वाली रेसिपी के लिए आपको दो chocolate भी इनफ हो जाएगी। वो डेयरी मिल्क या कोई भी आप ले सकते हो प्लेन वाली chocolate. तो ये मैं ज़्यादा रेसिपी बना रही हूँ, इसलिए यहाँ पे मैंने ज़्यादा chocolate ली है। chocolate कोई भी हो, आपको डार्क chocolate उसे कट कर लेना है। तो यहाँ पे हम करने वाले हैं chocolate को मेल्ट, इसलिए मैं एक भगोना रखूँगी गैस स्टोव पे। उसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी। जब पानी थोड़ा सा गर्म हो जाए तो ऊपर से आपको एक कोई भी स्टील का या कोई भी ग्लास का ऐसे बाउल रख देना है chocolate ऐड करके। और इसे जब तक मेल्ट होगी तब तक आपको ये चलाते रहना है। ये बहुत आसान प्रोसेस है। जब ज़्यादा यहाँ पे पानी गर्म हो जाए तो गैस की फ्लेम आपको थोड़ी सी कम कर लेनी है। यहाँ पे मैंने एक केक का बेस ले लिया है। आप कोई भी प्लेट का यूज़ कर सकते हो। ये तो मैंने वीडियो में बताने के लिए लिया है, मेरे पास था इसलिए आप कोई भी प्लेट का यूज़ कर सकते हो। थोड़ी सी आपको chocolate वहाँ पे लगा देनी है ताकि हमारी ब्रेड बिल्कुल भी हिले ना। तो चलिए यहाँ पे मैं ब्रेड रख देती हूँ। इससे क्या होगा, हमारा केक एक ही जगह पे रहेगा, बिल्कुल भी हिलेगा नहीं। तो ये मैंने रख दिया है और हमारी chocolate भी पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम पहले ही बंद कर दी थी क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा गर्म हो चुका था, तो उसी में हमारी chocolate मेल्ट हो जाएगी। तो देखिए इतनी सारी chocolate, इसमें थोड़ी सी हमें chocolate लगेगी। तो आपको यहाँ पे दो डेयरी मिल्क भी हो तो भी आपको इनफ हो जाएगी चार ब्रेड के लिए। तो सिर्फ ये ट्वेंटी रुपीज़ में बन के रेडी हो जाएगी ये वाली रेसिपी। जो आपने ब्रेड रखी थी उसके ऊपर से आपको थोड़ा सा शुगर सिरप ऐसे ही डाल देना है, जो हमने शुगर का घोल बनाया था। इससे क्या होगा, जो हमारी ब्रेड है बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा उसका, बिल्कुल जो मार्केट से हम केक खरीदते हैं सेम वैसे ही। और ऊपर से ही आपको chocolate ऐसे ही लगा लेनी है। देख सकते हो कितनी थोड़ी सी chocolate यहाँ पे लगेगी। तो ऐसे ही आपको कोई भी चम्मच से आप ऐसे कर सकते हो, जो हम रोटी वगैरह सेकते हैं उससे भी आप ये वाला प्रोसेस कर सकते हो। तो देखिए ऐसे ही आपको लगा देनी है चारों तरफ से। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, chocolate का फ्लेवर आएगा केक में। और यहाँ पे हमें बिल्कुल भी क्रीम वगैरह का यूज़ नहीं करना है, तो बहुत आसान तरीके से ये रेसिपी बन जाती है। ऊपर से हमें और एक ब्रेड रख देना है और सेम हमें वही वाला प्रोसेस करना है। ऊपर से आपको शुगर सिरप लगा देना है। इससे क्या होगा, ब्रेड बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो देखिए ऐसे ही आपको लगा देना है चारों तरफ और ऊपर से आपको chocolate लगा देनी है फिर से। तो ये वाला प्रोसेस आपको चार बार करना है।
तो चलिए ऐसे ही हम लगा लेते हैं यहाँ पे ब्रेड को, चारों ब्रेड को। तो देख सकते हो कितना आसान तरीके से हमारा केक ये बनने जा रहा है। न्यू ईयर पे आप बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था ये वाला केक। आप मेरी वीडियोस देख तो लेते हो पर सब्सक्राइब करना भूल जाते हो। एक सब्सक्राइब से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। बहुत ही आसान तरीके से मैं बनाती हूँ सारी ही रेसिपी। और जिनको बिल्कुल भी केक बनाना नहीं आता है पर उन्हें लगता है कि हम भी केक बना सकते हैं क्या, तो ये वाला वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। घर में ही हम आसान तरीके से केक बना सकते हो, वो भी बिल्कुल पेस्ट्री से भी अच्छा केक बनेगा ये हमारा। अगर आपको बड़ा चाहिए तो ऐसे ही आपको बड़ा भी आप बना सकते हो वाला केक। तो ये देखिए फाइनल यहाँ पे मैंने ब्रेड रख दी है, ऊपर से आपको ऐसे ही अच्छी तरीके से chocolate को स्प्रेड कर देना है। तो देख सकते हो ऐसे ही आपको चारों तरफ से अच्छी तरीके से chocolate को स्प्रेड कर देना है, किनारों से भी और ऊपर भी आपको ऐसे ही करते रहना है। अगर आपके घर में बच्चे हो तो उन्हें भी बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी ये रेसिपी और बनाने में भी उनको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा ये रेसिपी में। तो ये देखिए चारों तरफ से आपको ऐसे ही डाल देना है। मैंने वीडियो को बिल्कुल भी कट नहीं किया है ताकि आप पूरी तरीके से समझ सको। और यहाँ पे मैंने बिल्कुल कोई भी चीज़ कट नहीं की है। आप देख सकते हो कितना आसान तरीके से यहाँ पे बन रहा है हमारा केक। आप कोई भी चाकू से भी इसे फिनिशिंग दे सकते हो और जो एक्स्ट्रा यहाँ पे chocolate वगैरह लगी है उसे कोई भी टिश्यू पेपर से या कोई भी कपड़े से आप ऐसे ही क्लीन कर सकते हो। तो देख सकते हो हमारा केक कितना अच्छा लग रहा है अभी से। ये देखिए मैंने पूरा केक यहाँ पे क्लीन कर दिया है जो एक्स्ट्रा chocolate लगी थी। अगर आपके पास डेकोरेशन करने के लिए कुछ ना हो तो बिल्कुल भी ना करें, आप ऐसे ही इसे खा सकते हो। अगर chocolate भी हो तो उसे थोड़ा सा आपको क्रश करके चारों तरफ आप लगा सकते हो। मेरे पास थोड़े से चोको चिप्स है, उसी से मैं इसे गार्निश कर लूँगी। ना हो तो इसमें टेस्ट में कोई भी फ़र्क नहीं पड़ेगा, केक उतना ही टेस्टी लगेगा जितना आप बिना डेकोरेशन के इसे खाओगे। देखने से हमें नहीं लगेगा कि ये वाला केक सिर्फ चार ब्रेड से बना है और सिर्फ दो chocolate से बना है। आने वाले समय में मैं chocolate की और सारी रेसिपीज़ लाऊंगी, तो प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिए आपको जो भी रेसिपी चाहिए। अगर मुझे लगा तो मैं ज़रूर बनाऊंगी वो वाली रेसिपी। देख सकते हो मेरा केक कितना अच्छा रेडी हो गया है। मैंने यहाँ पे दो केक बनाए थे, तो ये देखिए ये वाला केक और सेकंड में आपको नेक्स्ट बताऊंगी। तो ये देख सकते हो मैंने यहाँ पे सेकंड भी बना लिया है। यहाँ पे थोड़ी सी चेरीज से मैं इसे गार्निश करूँगी। तो आपके पास अगर chocolate हो तो उससे भी आप गार्निश कर सकते हो, ना हो तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि इसमें टेस्ट में तो बिल्कुल भी फ़र्क नहीं आएगा। तो ये देखिए ज़रूर बनाइए, न्यू ईयर पर बहुत आसान तरीके से बन गया केक और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी था। तो देखिए कट करने से आपको यहाँ पे पता चल रहा है कितना ज़्यादा सॉफ्ट है ये वाला केक। अगर ये वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो ज़रूर शेयर कीजिए और लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।